मेरा नाम Kuljeet है, मैं Atelier एक्ट फेस्टिवल का curator हूँ। ये साल इस Campus Theatre फेस्टिवल जिसका नाम एक्ट है, उसका चौदहवां सीज़न है और दिल्ली में ये नौ दिन रन कर रहा है। Second March से टेंथ March तक नुक्कड़ स्टेज लगभग आठ अलग अलग वेन्यूज़ पे बीस नाटक हैं जिसके तेईस शोज़ हैं। और दिल्ली लेग के बाद इन्हीं टीम्स में से कोई टीम बरेली जाएगी, कोई जयपुर, कोई चंडीगढ़। और मार्च 30 और 31 को दो टीमें कलकत्ता में प्रस्तुति करेंगी और दो बम्बई में। ये फेस्टिवल बहुत छोटे एक्सपेरिमेंट की तरह 2007 में शुरू हुआ था। हमने 14 सीज़न कंप्लीट किए हैं इस साल या करने वाले हैं और ये बहुत बड़ा बन गया है। और एक जो मंशा थी मन में कि Campus Theatre जो कॉलेज में होने वाला थिएटर है उसको लोग संजीदगी से देखें ही नहीं, उसके साथ जुड़े भी, वो पूरी होती हुई दिखती है। बहुत खुशी है कि अलग अलग कॉलेजेस के अलग अलग डिसिप्लिन से अलग अलग सब्जेक्ट को पढ़ने वाले लोग थिएटर कर रहे हैं। मुझे याद आता है कि मेरे एक मित्र हैं, वो कहीं कह रहे थे कि अगर इस दुनिया से वायलेंस को हटाना है, मारकाट को हटाना है तो लोग थिएटर करें। <laughs> तो अगर इतनी भारी संख्या में हम थिएटर करेंगे और स्टूडेंट्स कम्युनिटी की तरह थिएटर करेंगे तो मुझे लगता है कि ये दुनिया एक अच्छी जगह बन सकती है हम सब लोगों के लिए, जीने के लिए, और जिसमें बस इंसान ही नहीं होगा, उसमें जीव जंतु पेड़ पौधे सभी एक व्यापक रूप से दिखेंगे। और यही यही हमारी भी मंशा है और मुझे लगता है इश्क किसको नहीं भाता। ऐसा अक्सर कहा जाता है कि जब आदमी अपने कॉलेज के सालों में होता है उस समय थिएटर करता है और बहुत उसमें जुनून होता है, तीन चार साल करता है, उसके बाद करियर, घर बार और शादी ब्याह जिसको हम बोलते हैं सेटलिंग डाउन, वो सब हावी होने लगता है और थिएटर छूट जाता है। मेरा ऐसा मानना है कि थिएटर करना बस एक्टिंग करना नहीं है। थिएटर करने का मतलब है नाटक को पढ़ना, थिएटर करने का मतलब है नाटक को देखना, थिएटर करने का मतलब है एक बहुत अच्छी ऑडियंस बन के जाना उन नए नाटकों को देखने के लिए। तो ज़रूरी नहीं कि आप हमेशा स्टेज पे भी हों, पे ही हों, कभी आप स्टेज के परे, स्टेज के पीछे भी हो सकते हैं, कभी आप लेखक भी हो सकते हैं, कभी आप कुछ नहीं तो एक ब्लॉगर भी हो सकते हैं, और कभी आप हो सकता है कि उस नाटक को देखने वाले श्रोता हों।
तो जो लोग थिएटर करना चाहते हैं वो शुरुआत यहाँ से करें। ये ना सोचें कि मैं किसी थिएटर ग्रुप को ज्वाइन करूँगा। इवन अगर आपको थिएटर ग्रुप ज्वाइन भी करना हो, पहले जाकर नाटक देखें। नाटक देखने से ये समझ आता है कि किस किस्म का थिएटर हो रहा है, और हो सकता है कि फिर आप उसके साथ अलाइन करें, हो सकता है आप ना करें। जो भी लोग मुझसे पूछते हैं कि हमें थिएटर करना है, अटेलियर को ज्वाइन करना है, तो मैं उनसे पहले ये बोलता हूँ, पहले मेरे दो तीन नाटक देख लो, उसके बाद ये सोचना कि क्या ऐसे नाटकों के साथ तुम जुड़ना चाहते हो, अगर हाँ तो आ जाना, नहीं तो फिर कोई और नाटक देखना, क्योंकि हम सब लोग अलग अलग स्पेसेस से आ रहे होते हैं थिएटर करने के लिए। तो ये चॉइसेस बहुत ज़रूरी हैं, किसी का समय ज़ाया ना हो, अपना भी ज़ाया ना हो, तो ये बेहद इम्पॉर्टेंट बात है। ये Campus Theatre वाले बहुत बहुत I would say lucky हैं कि इनके कॉलेजेस में इतना थिएटर होता है और इनकी एक किस्म से दस दस, पंद्रह पंद्रह, बीस बीस साल की एक मुहिम खड़ी हुई है। कोविड ने थोड़ी तोड़ी, लेकिन फिर वापस रिवाइवल हो रहा है। उस वजह से कॉलेज के अंदर तीन तीन साल इनको सैकड़ों मौके मिल जाते हैं थिएटर करने के लिए। अगर आप स्कूल में हैं और आप कॉलेज में जाना चाह रहे हैं तो ऐसे कॉलेज को चूज़ करिए जहां पर थिएटर की एक लड़ीवार काम होता हो, ताकि आपको मौका मिल सके। उसके बाद आप नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा या प्रोफेशनल थिएटर कंपनी को ज्वाइन कर सकते हैं। वो दिल्ली में, दिल्ली से बाहर अलग अलग जगहों पे है। जैसा मैंने पहले कहा कि नाटक करने का कतई मतलब ये नहीं है कि स्टेज पे आना है, तो भिन्न भिन्न तरीके से भी हम नाटक के साथ जुड़ सकते हैं। मेरी शुभकामनाएं और अच्छा नाटक करें, अच्छा थिएटर करें, तरह तरह का थिएटर करें, एक किस्म का थिएटर नहीं होना चाहिए, हर किस्म के थिएटर की स्पेस हमारे बीच में होनी चाहिए और हमारे पास चॉइसेस होनी चाहिए कि हम किस किस्म का थिएटर करना चाहते हैं। और Atelier एक ऐसा ही स्पेस है जहाँ पर हम इस चॉइस को बहुत ध्यान में रखते हैं और हम कतई थोपते नहीं हैं कि मेरा थिएटर ही बस थिएटर है और उसका थिएटर थिएटर नहीं। <laughs> सभी काम करने की कोशिश में हैं, हम भी काम करने की कोशिश में। आपका स्वागत है।